नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पे। मंगलवार दुर्गाअष्टमी घर के दरवाजे पर रख दें यह एक चीज, रोडपति से करोड़पति होने से कोई नहीं रोक सकता। नवरात्रि में बहुत सारे प्रयोग किए जाते हैं, उम्मीद है आपने बहुत सारे प्रयोग किए होंगे और उसका लाभ भी आपको मिल रहा होगा। लेकिन अगर आपने अभी तक प्रयोग नहीं किया तो तमाम प्रयोग के दिन यानी आज के दिन अष्टमी और कल नवमी तिथि, तो आज और कल दोनों तिथि के दिन आप कर सकते हैं, दोनों दिन किए जाते हैं, अष्टमी के दिन भी और नवमी के दिन भी प्रयोग किए जाते हैं। आज हम आपको कुछ उपाय और कुछ प्रयोग बताएंगे, यानी कुछ ऐसे प्रयोग बताएंगे और इसको आप आज और कल दोनों दिन के अंदर कर लीजिए। यानी आज अष्टमी है, यानी दुर्गाअष्टमी है, आज 20 अप्रैल का दिन और दुर्गाअष्टमी का दिन है, और कल 21 अप्रैल नवमी का दिन होगा, रामनवमी। तो आज और कल दुर्गाअष्टमी और रामनवमी यानी कि नवमी तिथि दोनों दिन के अंदर आप कर लीजिए ताकि जीवन के हर कष्टों से आपको मुक्ति मिल सके। लेकिन हम आपको क्लियर बताएंगे किस दिन कौन से करने हैं। देखिए, महाअष्टमी के दिन में, महाअष्टमी के दिन रात के समय आधी रात को एक कटोरी में अगर यहाँ पर दूध ले लें, एक कटोरी, अब यहाँ पर मिट्टी का अगर कटोरी है तो अच्छी बात है, नहीं तो चांदी का कटोरी ले लीजिए। अब उसमें दूध लेकर चांदी का सिक्का डाल लीजिए। अब चांदी का सिक्का सोचेंगे कि कहाँ से मिले, तो आपके घर में जो गणेश भगवान और माता लक्ष्मी जी का सिक्का है उसी को ले लीजिए। माता रानी के सामने भोग लगा दीजिए। अगले दिन सिक्के को उठाकर अपने पास सुरक्षित रख लें। धन की जो समस्या है वो दूर होगी, यानी कि धन के स्थान पर ये तो पूजा स्थान पर भी रख सकते हैं। पवित्र मिट्टी पर दूध को दबा दीजिए, जो दूध बचे, या फिर आप पौधे पर डाल दीजिए जो दूध बचा है, और जीवन के हर कष्ट से मुक्ति दिलाता है ये। अगर आप इस सिक्के को अपने कीमती खजाने पर रख देते हैं तो जीवन के हर कष्ट से मुक्ति मिलेगी। अब यहाँ पर देखिए क्या करना है। कभी-कभी क्या होता है कि बहुत ज़्यादा मुश्किलें आ जाती है, बहुत ज़्यादा धन की परेशानी आ जाती है, तो अपने घर के मुख्य दरवाजे पर स्वास्तिक जरूर बनाइएगा। और स्वास्तिक आपको नवरात्रि के 9 दिनों में रोज ही आपको बनाना है, यानी कि हल्दी या कुमकुम से बना सकते हैं। घर के मुख्य दरवाजे पर दाहिने साइड अंदर की तरफ बर्तन में पानी में थोड़ा सा गुलाब की पंखुड़ी जरूर रखें। चूंकि देखिए आने वाला कल जो आएगा तो इसको आप फेंक कर फिर आने वाले कल में फिर चेंज कर दीजिए, यानी कि इसको आप बदल दीजिए अगले दिन, यानी कि नया कर दीजिए, नया पानी भर दीजिए और नया गुलाब का पंखुड़ी फिर डाल दीजिए, यानी इसको चेंज करते रहना आपको। हल्दी मिला हुआ पानी से पूरे घर में छींटा डलवाइए ताकि किसी भी तरह का नकारात्मक ऊर्जा से आप सभी को सुरक्षित बने रहे और कोई भी गलत एनर्जी या निगेटिविटी आपके घर में प्रवेश न करे और जीवन में खुशियां बरसती रहे। अब आपके घर में अगर कोई भी बर्तन हो, चाहे कोई बर्तन हो या लोटा हो, आप उसमें चावल भर के मुख्य दरवाजे पर रख दें और उसमें 2 लौंग डाल दें। जीवन की समस्त धन की समस्याएं दूर होंगी और अगर आप रोडपति भी हैं तो करोड़पति होने में दो देरी नहीं लगेगी।
अब आपको मुख्य दरवाजे पर एक पान का पत्ता ले लेना है। एक पान का पत्ता ले, उसमें स्वास्तिक बना के मुख्य दरवाजे पे रख देना है। अष्टमी के दिन आज भी रखना है और कल भी रख देना है। आप सुबह शाम जब मौका मिले तब रखिए। आधी रात को करना है, आधी रात को भी कर सकते हैं। यानी कि ये जो अष्टमी के दिन भी करना है, नवमी के दिन भी करना है, पान वाला ये जो प्रयोग है, आपको पान में स्वास्तिक बना लेना है और मुख्य दरवाजे पर आज अष्टमी के दिन और कल नवमी के दिन भी रख देना है। इससे आपके जीवन की जो यानी धन की संबंधित समस्याएँ हैं वो दूर होंगी और अगर आप गरीबी में जीवन यापन कर रहे हैं तो अमीरी में जीना शुरू कर देंगे। खूब सारा धन आएगा। माता लक्ष्मी जी आपके घर में सदैव कृपा कृपा बनाए रखेंगे और माता दुर्गा जी की कृपा से आपके घर में धन धान में वृद्धि होगी। अब आप चाहें तो मुख्य दरवाजे पर आप क्या करें कि दीपक ज़रूर जलाएँ। आज अष्टमी के दिन भी और कल नवमी के दिन भी आप जलाएँ, यानी दोनों दिन दो दो दीपक ज़रूर जलाएँ, अपने मुख्य दरवाजे के सामने आप जलाएँ। यकीन मानिए, जीवन की समस्त परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। शत्रु विरोधी जो बहुत ज़्यादा परेशान करें, बहुत ज़्यादा अगर आपके शत्रु एक्टिव हैं, आपके कामों में रुकावटें डालते हैं तो आप इसी दीपक में दो दो लौंग उन शत्रुओं का नाम लेकर डाल दीजिए। आप अपने मुख्य दरवाजे से थोड़ा सा काला तिल लीजिए और अपने सर से उल्टे बार के और बाईं तरफ़ फेंक दीजिए। फिर देखिए कैसे चमत्कार होता है जीवन में। आप अपने मुख्य दरवाजे पर जब सुबह सुबह उठते हैं तो आज अष्टमी के दिन और कल नवमी के दिन भी क्या करें कि पहले एक लोट, एक बाल्टी पानी डाल दें। पानी नहीं है तो आप गंगा जल भी डाल सकते हैं। वैसे तो शहरों में अगर मान लीजिए नहीं डाल सकते तो थोड़ा सा गंगा जल छिड़काव कर दें। इसके बाद ही झाड़ू लगवाइए मुख्य दरवाजे पर। अपने मुख्य दरवाजे पर आप क्या करें कि थोड़ा सा नमक नमक ज़रूर रखा दीजिए कल नवमी के दिन। ध्यान रखिए, थोड़ा सा नमक ले लीजिए। अब इसमें देखिए, कल नमक जो लेंगे तो चाहे सफ़ेद वाला हो या समुद्री नमक होना चाहिए, आप उसको चुपचाप अपने मुख्य दरवाजे पर रख दीजिए। यह एक चीज़। फिर देखिए कैसे जीवन में चमत्कार होता है। निगेटिविटी आपके घर से जाएगी, जो आपके गलत में गलत एनर्जी प्रवेश कर गई है घर में, वो दूर जाएगी और आपके घर में सुख शांति, लड़ाई झगड़ों से मुक्ति मिलेगी। अगर बहुत ज़्यादा आपके घर में सास बहू का झगड़ा होता है या नहीं जमता, आए दिन परेशानियाँ आती है तो क्या करेंगे? आप अपने मुख्य दरवाजे पर मोर का पंख नवमी तिथि के दिन ज़रूर लगा दें। यानी कल 21 अप्रैल है और आज 20 अप्रैल का दिन है, तो कल 21 अप्रैल को नवमी तिथि के दिन ज़रूर आपको लगा देना है, मुख्य दरवाजे पर लगा दें। फिर देखिए कैसे चमत्कार होता है। अष्टमी तिथि के दिन माता लक्ष्मी और गणेश भगवान की एक यानी कि मुख्य दरवाजे पर एक फोटो तस्वीर ज़रूर लगाएँ, लेकिन अंदर की तरफ़ लगाएँ। यकीन मानिए जीवन की समस्त परेशानियों से मुक्ति मिलती है। आज चूँकि मंगलवार का दिन है, मंगलवार दुर्गाअष्टमी है, कल बुधवार रामनवमी का होगा तिथि, इसलिए दोनों दिन अगर करें तो ज़्यादा लाभकारी रहेगा। जीवन की समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए आप अपने मुख्य दरवाजे पर पान का बीरा, याद रखिए पान का चाहे पत्ता तो रखेंगे ही, पान के पत्ते में स्वास्तिक बनाएँगे, एक पान का बीरा भी रख दें और एक आप पत्ता ले लीजिए पान का। पान के पत्ते में दो लौंग डाल दीजिए, थोड़ा सा कत्था डाल दीजिए डाल दीजिए, थोड़ा सा चूना डाल दीजिए और उसमें थोड़ा सा चीनी या मिश्री जो भी शक्कर वगैरह है, सौंफ भी डाल दीजिए। और आप उसे खुला ही अपने मुख्य दरवाजे पे आज अष्टमी के दिन शाम के समय रख दीजिए या आधी रात को रख दीजिए। माता दुर्गा जी जब पृथ्वी पर भ्रमण करती हैं दुर्गाअष्टमी के दिन तो आ, उनकी नज़र जब आपके इस पान के पत्ते पर जाएगी मुख्य दरवाजे पर तो वो आपके घर में प्रवेश करेंगी। और माता दुर्गा जी एक बार प्रवेश कर जाए तो माता लक्ष्मी जी को आने में देरी नहीं लगती है। और आपके घर में धन धान में वृद्धि होती है, सुख शांति में वृद्धि होती है, आपके घर में खूब सारा धन बरसने लगता है और गरीबी आपके घर से कोसों दूर होती है, रोडपति भी है तो करोड़पति होने में देरी नहीं लगती है। तो ये आपको उपाय ज़रूर करने हैं छोटे छोटे उपाय करें। फिटकरी से पोछा लगवाएँ, नमक से मुख्य दरवाजे पर पोछा ज़रूर लगवाएँ। ये सब छोटे छोटे उपाय आप ज़रूर करें आज दुर्गाष्टमी के दिन और कल नवरात्रि, यानी कि नवमी तिथि के दिन। इससे जीवन की समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति होगी, धन धान में वृद्धि होगी, जल्द नौकरी लगेगी, बिज़नेस व्यापार चलेगा, संतान की बाधाएँ दूर होंगी, सास बहू में जमेगा और आपके घर से क्लेश वगैरह है वो भी दूर होंगे और आपकी बातों को लोग मानना शुरू कर देंगे। आपकी बातों पे वज़न आएगा, आपकी लोग आपकी की लोकप्रियता बढ़ेगी। ये छोटे छोटे प्रयोग ज़रूर नवरात्रि के दिनों में कर लेना चाहिए, खासकर दुर्गाष्टमी और नवमी तिथि के दिन। तो दोस्तों, कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय महालक्ष्मी अवश्य लिखें और ज़्यादा ज़्यादा वीडियो लाइक ज़रूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करिए। जय महालक्ष्मी, जय माँ दुर्गे।